हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एग्जाम फीवर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, ncert class 6 का इतिहास का चैप्टर 1 हम पढ़ेंगे। तो इस चैप्टर में जो टॉपिक है आपके ऊपर लिखा हुआ है harappa sabhyata, ईंटें, मनके और अस्थियाँ। यानी कि harappa sabhyata में जो जो जगह हैं वहाँ पर ईंटें, मनके और अस्थियों से संबंधित या फिर वहाँ पर क्या-क्या मिला था उन सब के बारे में जानकारी इस चैप्टर से हम लेंगे। चैप्टर थोड़ा बड़ा है तो इसे मैं 2 या 3 वीडियो में पूरा करूंगा। ये जो टॉपिक है वो आपका टीचर के लिए, CTET, स्टेट TET या फिर आप सिविल सर्विसेज के लिए, इन सभी जगह पर, चाहे स्टेट सर्विस हो या फिर यूपीएससी हो, सभी में ये टॉपिक काम आता है। तो इस टॉपिक को मैं पूरा का पूरा पढ़ूंगा, चैप्टर वाइज पढ़ूंगा। तो आपको एक एक लाइन पर ध्यान देना है। जो इम्पोर्टेंट बातें हैं, जैसे मैंने हाईलाइट कर रखा है, ऐसे उन्हें हाईलाइट करके बताऊंगा, तो उन्हें आप नोट भी कर सकते हैं। वीडियो आपको जैसा भी लगे, अच्छा या कोई कमी रह जाती है तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। तो शुरू करते हैं चैप्टर नंबर 1। तो हड़प्पा में जब खुदाई हुई थी, खुदाई तो उसमें बहुत सारी जगह हुई थी, जैसे कि हड़प्पा है, मोहनजोदड़ो है, लोथल है, कालीबंगन है, लेकिन इस सभ्यता को harappa sabhyata ही नाम दिया गया। क्यों? क्योंकि सबसे पहले जो साक्ष्य मिले थे, जो खुदाई हुई थी, वो हड़प्पा नामक जगह पे ही हुई थी। इसे हम harappa sabhyata भी बोलते हैं, हड़प्पा संस्कृति भी बोलते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता भी बोलते हैं, सब एक ही बात है। तो harappa sabhyata में या हड़प्पा की खुदाई में सिंधु घाटी सभ्यता से एक जो सबसे विशिष्ट वस्तु मिली थी वो थी हड़प्पाई मोहर। ये जो हड़प्पा की मोहर थी ये सिलखड़ी से बनी थी, सिलखड़ी नामक पत्थर से बनाई गई थी। और इस मोहर पर आप देख सकते हैं एक जो एक सिंगा, एक सींग वाला एक जानवर है, इसकी आकृति बनाई गई थी और कुछ किसी एक लैंग्वेज में, एक लिपि में यहाँ पर लिखा हुआ है जिसे अभी तक पढ़ नहीं पाए हैं। और उसके अलावा उस खुदाई से हमें बहुत सारे मृदभांड, आभूषण, औजार, मोहरें, इस तरीके के पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं, जिनकी वजह से या जिनके द्वारा हम या हमारे विद्वान यह जान पाए कि harappa sabhyata के लोग कैसे रहते थे या उसके बारे में अंदाज़ा लगा पाए। इन चीज़ों को हम आगे देखते रहेंगे। जैसे कि सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा संस्कृति भी कहा जाता है। अब यहाँ पर जैसे आप लोग सोचेंगे संस्कृति शब्द का मतलब क्या है, तो संस्कृति शब्द का अर्थ होता है कि पुरावस्तुओं के ऐसे समूह के लिए उस संस्कृति को प्रयोग करते हैं जो कि एक विशिष्ट शैली के होते हैं, यानी कि वो एक समूह एक विशिष्ट शैली था, इसलिए उसे हम संस्कृति बोलते हैं या सभ्यता बोलते हैं। जैसे कि इन पुरावस्तुओं में क्या आता है, मोहरें, मनके, बाट, पत्थर के फलक और पकी हुई ईंटें। ये जो सब चीज़ें आप देखेंगे, ये बाट हैं, ये जो चीज़ें हैं और ये मनके हैं, ये फलक हैं, ये सभी चीज़ें वहाँ खुदाई में मिले थे। और ये वस्तुएं अफगानिस्तान, जम्मू, बलूचिस्तान और गुजरात जैसे क्षेत्रों में मिली हैं, जो कि एक दूसरे से बहुत दूरी पर स्थित हैं। तो कहने का मतलब है कि बहुत ही बड़े एरिया में ये सभ्यता फैली हुई थी।
इस सभ्यता का नामकरण हड़प्पा नामक स्थान, जहाँ पर यह संस्कृति पहली बार खोजी गई थी, उसके नाम पर किया गया है। तो अभी आपका क्लियर है इसे harappa sabhyata क्यों बोलते हैं। harappa sabhyata का या हड़प्पा जो सब, जो सिंधु घाटी सभ्यता है, इसका जो समय है वो रहा है 2600 और 1900 ईस्वी पूर्व के बीच। इस दौरान ही यानी कि लगभग 700 साल तक इस सभ्यता का विकास हुआ था, ये सभ्यता रही थी। इस मैप की सहायता से हम समझेंगे कि कौन सी कौन सी एरिया में harappa sabhyata के जो खनन स्थल हैं। तो पाकिस्तान और भारत, खास करके पाकिस्तान एरिया में जहाँ पर ये पाँचों नदियाँ हैं, झेलम, चिनाब, रावी, सतलज और ब्यास, तो उन सभी नदियों में यानी कि सिंधु नदी एरिया में मोहनजोदड़ो यहाँ पर है पाकिस्तान में, कोटदीजी, चन्हूदड़ो, धौलावीरा, नागेश्वर, ये सभी एरिया हैं, सुतका गैंडोर, ये पाकिस्तान और हिंदुस्तान के कुछ एरिया में पाए जाते हैं। अभी जैसे मैंने इसका काल बताया था आपको, तो वहाँ पर एक वर्ड यूज किया था ईस्वी पूर्व, तो यहाँ पर उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी है जो आपके लिए जाननी बहुत ज़रूरी है। अंग्रेजी में बीसी बिफोर क्राइस्ट, hindi में ईस्वी पूर्व, इसका मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट, ईसा पूर्व। और कभी-कभी तिथियों से पहले हम एडी भी लगाते हैं या फिर hindi में ईस्वी भी लिखते हैं, तो एडी का फुल फॉर्म होता है एनो डोमिनो। तो ये दो लैटिन शब्दों से बना है जिसका मतलब होता है ईसा मसीह के बाद या ईसा मसीह के जन्म के वर्ष से। बिफोर क्राइस्ट मतलब ईसा मसीह के जन्म से पहले और एनो डोमिनो मतलब ईसा मसीह के जन्म के वर्ष से है। लेकिन आजकल एडी की जगह पर सीई का यूज करते हैं और बीसी की जगह पर बीसीई। सी का मतलब होता है कॉमन एरा और बीसी का मतलब होता है बिफोर कॉमन एरा। इनका आजकल हम यूज भी करते हैं। और कभी-कभी अंग्रेजी के बीपी अक्षरों का प्रयोग होता है जिसका तात्पर्य होता है बिफोर प्रेजेंट। तो यहाँ पर हमने जो यूज किया है वो किया है ईस्वी और ईस्वी पूर्व। क्या harappa sabhyata से पहले भी उस एरिया में कोई सभ्यता थी? तो उसके बारे में भी जो विद्वान बताते हैं कि इस क्षेत्र में विकसित हड़प्पा से पहले भी कई संस्कृतियां अस्तित्व में थीं और ये संस्कृतियां अपनी विशिष्ट मृदभांड शैली से संबद्ध थीं। तो अगर क्वेश्चन आता है कभी कि मृदभांड शैली से संबंधित कौन सी संस्कृतियां थीं, तो जो हड़प्पा से पहले की जो संस्कृतियां थीं वो मृदभांड शैली से संबद्ध थीं। अभी आपको मालूम होगा भारत में जो रेगिस्तान है उसका नाम है थार। तो जो रेगिस्तान भारत में है तो बॉर्डर के उस पार पाकिस्तान में भी थोड़ा सा रेगिस्तान है, उसे क्या बोलते हैं? उसे चोलिस्तान बोलते हैं। ये शब्द यहाँ पर क्यों आया? क्योंकि आरंभिक और विकसित जो harappa संस्कृतियां हैं वो सिंध और चोलिस्तान, चोलिस्तान जो है कि थार रेगिस्तान से लगा हुआ पाकिस्तान का रेगिस्तानी क्षेत्र है, तो यहाँ पर भी बहुत सारी बस्तियां मिली थीं।
हड़प्पा एरिया की जब खुदाई हुई थी तो वहाँ पर हड़प्पा स्थलों से अनाज के दानों में गेहूँ, जौ, दाल, सफ़ेद चना और तिल शामिल है। बाजरे के दाने गुजरात के स्थलों से प्राप्त हुए थे और चावल के दाने थोड़े कम पाए गए हैं। तो अगर क्वेश्चन आता है कि harappa sabhyata में कौन सी कौन से अनाज के दाने मिले थे, तो उसमें गेहूँ है, जौ, दाल, सफ़ेद चना और तिल शामिल होता है और बाजरा भी है, चावल कम मिला है। और हड़प्पा स्थलों से कुछ जो हड्डियाँ मिली हैं खुदाई में, तो हड्डियों से पता चलता है कि वहाँ के लोग मवेशियाँ भी पालते थे, जैसे कि भेड़, बकरी, भैंस और सुअर, इनकी हड्डियाँ वहाँ पर मिली हैं। हिरण और घड़ियाल और बराह जो जंगली सुअर होता है उसकी हड्डियाँ भी मिली हैं। हड़प्पा स्थलों की खुदाई से यह बात और मालूम चलती है कि वहाँ पर जो वहाँ के रहने वाले लोग हैं वो खेती करते थे और खेती में बैल का यूज करते थे, क्योंकि चोलिस्तान के कई स्थलों और बनावली यानी कि हरियाणा में जो जगह है, यहाँ का पुरातत्व स्थल है बनावली, वहाँ से मिट्टी के बने हल के प्रतिरूप मिले हैं। और कालीबंगन जो राजस्थान में है वहाँ से जुते हुए खेत का भी प्रूफ मिला है। और उसके अलावा ये पक्की मिट्टी से बना हुआ एक बैल की मूर्ति भी मिली, तो जिससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वहाँ के लोग बैल के बारे में जानते थे। और जो खेत हैं वो समकोण पर काटते हुए मिले हैं, जो जुताई हुई है, तो उससे पता चलता है कि एक बार में अलग-अलग फसलें भी वहाँ पर उगाई जाती थीं। उसके अलावा अफगानिस्तान में सुर्तगुही नामक जो हड़प्पा स्थल है वहाँ से नहरों के कुछ अवशेष भी मिले हैं, लेकिन नहरों के बारे में पंजाब और सिंध में ऐसा कुछ नहीं मिला है, सिर्फ और सिर्फ अफगानिस्तान से ही नहरों के बारे में जानकारी मिलती है। हड़प्पा स्थलों में जो जलाशय मिले हैं वो धौलावीरा में मिले हैं और शायद जो अंदाज़ा लगाया है विद्वानों ने कि शायद उन्हें कृषि के लिए जो जल संग्रहण करते हैं, संचयन करते हैं, उसके लिए यूज किया जाता होगा। ये जो चित्र है धौलावीरा में जो जलाशय मिला है उसका चित्र है। यहाँ पर एक तरफ सीढ़ियाँ हैं, सीढ़ियों से नीचे आने की जगह है। और यहाँ पर जो ये पत्थर है, ये पत्थर बहुत ही ज़्यादा मात्रा में मिला है। जब वो खुदाई हुई थी तो जिन्हें हमारे विद्वानों ने खास करके हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में जो मिले हैं खुदाई में, इन्हें अवतल चक्कियाँ बोला गया है कि हो सकता है इनका जो यूज है वो उस समय अनाज को पीसने के लिए किया जाता होगा और इसको एक ज़मीन पर फिट करने के बाद ऊपर से अनाज को पीसने का यूज किया जाता है। अभी बात करते हैं हड़प्पा का एक जो मुख्य शहरी केंद्र है वो है मोहनजोदड़ो। harappa sabhyata का सबसे अनूठा जो पहलू है वो है शहरी केंद्रों का विकास। उसमें जो शहर एरिया थे उनको कैसे मैनेज किया गया था, किस तरीके से उनमें अरेंजमेंट था घरों का और वहाँ पर साफ सफाई नालियों का, वो बहुत ही एक अनूठी चीज़ थी। और उसी में से एक जो मुख्य जो एक शहर है वो है मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो सबसे प्रसिद्ध पुरास्थल है और सबसे पहले खोजा गया स्थल हड़प्पा था, लेकिन मोहनजोदड़ो भी इसमें फेमस है।
मोहनजोदड़ो का जो नक्शा था वो इस तरीके का है। इसमें दो स्थल थे, एक तो था ऊंचाई पे बना हुआ जिसे दुर्ग बोला गया, छोटा एरिया था, और एक था नीचे बना हुआ बड़ा एरिया जिसे बोला जाता है निचला शहर। ये दोनों के दोनों ही एक दूसरे से सेपरेट थे और दोनों ही दीवालों से, बड़ी बड़ी दीवालों से घिरे हुए थे। हड़प्पा जो स्थल है वो इतना फेमस नहीं है, या फिर वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जो मिट गई थी। वो कैसे मिटी थी? क्योंकि हड़प्पा सबसे पहले खोजा गया स्थल था, लेकिन उसे ईंट चुराने वालों ने बुरी तरह से नष्ट कर दिया। सन 1875 में भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के पहले जनरल अलेक्जेंडर कनिंघम, जिन्हें सामान्यतः भारतीय पुरातत्व का जनक भी कहा जाता है, उन्होंने लिखा था कि प्राचीन स्थल जो कि हड़प्पा था, वहां से ले जाई गई ईंटों की मात्रा लगभग 100 मील लंबी लाहौर से मुल्तान के बीच की रेल पटरी के लिए ईंटें बिछाने के लिए पर्याप्त थीं। यानी कि उस समय जब लाहौर से मुल्तान के लिए रेल लाइन बिछाई जा रही थी तो ईंटों की आवश्यकता हुई, और जितनी इतनी लंबी रेलवे लाइन में जितनी ईंटें बिछाई जा सकती हैं उतनी ईंटें हड़प्पा से चुरा ली गई थी। तो इस वजह से वहाँ पर बनाई हुई बहुत सारी जो संरचनाएं, बिल्डिंग थी, वो नष्ट हो गई या वो पुरातत्वविदों को नहीं मिल पाई। मोहनजोदड़ो में क्या होता है, जो घर थे, घर से पहले क्या नीचे चबूतरा बनाते थे जो कि नींव का काम करते थे, और चबूतरे बहुत ही बड़े बड़े बनाए जाते थे। इतने बड़े बनाए जाते थे कि यदि एक श्रमिक प्रतिदिन एक घनी मिट्टी ढोता है तो मात्र आधारों को बनाने के लिए, यानी कि चबूतरों को बनाने के लिए 40 लाख श्रम दिवसों, यानी कि बहुत बड़े पैमाने पर श्रम की आवश्यकता पड़ी होगी। और पूरे के पूरे शहर को इस तरीके से बनाया गया है कि पहले उसको प्लान किया गया है, पहले उसका पूरा नियोजन किया गया है कि नियोजन के बहुत सारे लक्षणों में ईंटें भी शामिल हैं जो भले ही धूप में सुखाकर या फिर भट्टी में पका करके बनाई गई हों, लेकिन एक निश्चित अनुपात की होती थी, यानी कि जितनी भी ईंटें थीं वो सब बराबर की, जैसे आज के समय होती हैं उसी तरीके की थीं। और पूरे के पूरे शहर में कहाँ कहाँ पर घर बनने हैं उनको प्लान करके और उस हिसाब से वहाँ पर चबूतरे बनाकर फिर बिल्डिंग्स को बनाया गया था। मोहनजोदड़ो या हड़प्पा में यहाँ के जो शहर हैं वहाँ का सबसे जो अनूठा एक चीज़ थी वो थी वहाँ की जल निकास प्रणाली, यानी कि पूरे शहर से पानी को कैसे निकालना है। तो जो आज के समय में जो यूज किया जाता है वो इतने पुराने समय में उन लोगों ने यूज किया था। जैसे कि आप आगे देखेंगे कि सड़कों और गलियों को लगभग एक ग्रिड पद्धति से बनाया गया था, वे एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। और ऐसा मालूम होता था कि पहले नालियों के साथ गलियों को बनाया गया था और फिर उसके अगल बगल में आवासों को, यानी कि घरों को बनाया गया था। जैसे आज के समय में किसी कॉलोनी को बनाते हैं तो पहले सीवर लाइन डालते हैं, रोड बनाते हैं, उसके बाद घर बनते हैं। उसी तरीके से पहले भी उन्हें ऐसे बनाया गया था कि पहले नाली बनाई गई थी, गली बनाई गई थी, फिर उसके आसपास घरों को बनाया गया था। घरों के गंदे पानी को गलियों की नालियों से जोड़ना था तो प्रत्येक घर की कम से कम एक दीवार का गली से सटा होना जरूरी था।
मोहनजोदड़ो में खुदाई के समय एक और चीज़ जो सबसे ज़्यादा मिली है, वो है वहाँ पर प्रत्येक घर में कुआँ। विद्वानों ने अनुमान लगाया है कि मोहनजोदड़ो में कुओं की संख्या लगभग 700 थी। वहाँ की नालियों के बारे में बात करें तो जो पुरातत्वविद मैके हैं वो लिखते हैं कि निश्चित रूप से यह अब तक की खोजी गई सबसे संपूर्ण प्राचीन प्रणाली है। जो प्रत्येक मकान है उसको गली, प्रत्येक मकान गली की नालियों से जोड़ा गया था। मुख्य नाले यानी कि गारे में जमाई गई ईंटों से बने थे। जो मेन जो बड़े बड़े नाले थे वो गारे की जो ईंटें हैं उनसे बनाए गए थे और उन्हें ऐसी ईंटों से ढका गया था कि जब सफाई करनी हो तो उन्हें आराम से हटा सकें, जैसे आजकल सीवर का डोर होता है उसे हटा देते हैं। और कुछ स्थानों पर ढकने के लिए चूना पत्थर की पट्टियों का भी प्रयोग किया गया था। घरों की नालियां पहले एक हौदी या फिर मलकुंड में खाली होती थी, जिससे जो ठोस पदार्थ है वो वहीं जमा रह जाता था और पानी पानी बह जाता था। गंदा पानी जब गली की नलियों में आ जाता था तो बहुत लंबे नालों में कुछ कुछ दूरी पर सफाई के लिए हौदियां बनाई गई थीं। यह पुरातत्व का एक अजूबा ही है कि जो मलबे हैं, जैसे कि जब कभी गलियों की या नालियों की सफाई हुई होगी तो वहाँ से जो मलबा निकाल करके वो नालियों के बगल से ही रख दिया गया था, तो वो रेत के छोटे छोटे ढेर वहाँ पर नालों के बगल से पड़े मिले हैं, जिससे मालूम चलता है कि नालों की सफाई के तुरंत बाद ही कचरे को नहीं हटाया जाता था। जल निकास प्रणाली थी वो केवल बड़े शहरों तक ही सीमित नहीं थी, बल्कि जो छोटी छोटी बस्तियां हैं वहाँ पर भी सेम इसी तरीके की प्रणाली मिली थी। उदाहरण के लिए लोथल के अगर मकानों को देखा जाए तो वहाँ भी निर्माण के लिए कच्ची ईंटें यूज की गई थीं, लेकिन नालियों के लिए पक्की ईंटों का ही प्रयोग किया गया था। मोहनजोदड़ो में जो ऊंचा हिस्सा है जिसे दुर्ग बोलते हैं, अगर दुर्ग को हम देखते हैं तो दुर्ग में दो महत्वपूर्ण चीज़ें जो मिली हैं, एक तो है माल गोदाम। माल गोदाम एक ऐसी विशाल संरचना है जिसके ईंटों से बने केवल निचले हिस्से ही बचे हैं, जबकि ऊपर शायद हो सकता है कि लकड़ी से बने हों, वो पहले ही नष्ट हो गए थे। और एक विशाल स्नानागार यानी कि नहाने की जगह। विशाल स्नानागार आंगन में बना एक आयताकार जलाशय है जो चारों ओर से एक गलियारे से घिरा हुआ है और जलाशय के तल तक जाने के लिए इसके उत्तरी और दक्षिणी भाग में दो सीढ़ियां बनी थी। और जलाशय के जो किनारे हैं वहाँ पर ईंटों को जमा करके जिप्सम के गारे से उसे फिट किया गया है, जिससे कि पानी लीक ना हो पाए। और इसके तीनों ओर कमरे बने हुए हैं, जिनमें जिनमें से एक में एक बड़ा कुआं, जो तीन कमरे थे उनमें से एक में एक बड़ा कुआं था और जलाशय से पानी एक बड़े नाले में बह जाता था। इसके उत्तर में एक गली के दूसरी ओर एक अपेक्षाकृत छोटी संरचना थी जिसमें आठ स्नान घर बनाए गए थे और एक गलियारे के दोनों ओर चार चार स्नान घर बने थे और प्रत्येक स्नान घर से नालियां गलियारे के साथ साथ बने एक नाले में मिलती थीं।
इस संरचना का अनोखापन तथा दुर्ग क्षेत्र में कई विशिष्ट संरचनाओं के साथ इनके मिलने से इस बात का स्पष्ट संकेत मिलता है कि ये जो स्नान घर था, इसका प्रयोग जो स्पेशल कोई ओकेशन होता था, विशेष अनुष्ठानिक स्नान के लिए ही किया जाता होगा। इसके अलावा harappa sabhyata के समय ही मिस्र में जो पिरामिड कुछ बने थे वो भी उसी समय के थे। तो वहाँ पर क्या है कि बहुत सारा आभूषण या बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको दफनाया गया था। उस तरीके से अगर हड़प्पा के लोगों की बात करें तो हड़प्पा के लोगों में टोटल मिला करके इस तरीके की धारणा नहीं थी कि मरे हुए लोगों के साथ कोई चीज़ बहुमूल्य चीज़ दफनाई जाए, लेकिन फिर भी कुछ कुछ जगह पर कुछ मृदभांड और आभूषण मिले हैं कि वहाँ पर कुछ कुछ एरिया में ये मान्यता होगी कि मरने के बाद भी बहुमूल्य चीज़ों को उनके साथ दफनाएं। इसके अलावा यहाँ पर जो खुदाई हुई थी उसमें एक और कीमती चीज़ मिली है जो कि एक बहुमूल्य चीज़ होती है फयांस। फयांस होता है घिसी हुई रेत तथा रंग और चिपचिपे पदार्थ के मिश्रण को पका करके बनाया गया पदार्थ। तो फयांस से बने हुए कुछ चीज़ें मिली हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये पात्र है जो फयांस से बना हुआ है। ये जो फयांस से बनी हुई चीज़ें हैं वो खास करके बड़ी-बड़ी जो बस्तियाँ हैं या बड़े शहर हैं वहाँ पर तो बहुत ज़्यादा मात्रा में मिला है। हो सकता है ये जो कीमती चीज़ें हैं जो कि बाकी जगह कम मिलती थी, ये उन जगह पर ज़्यादातर विलासिता के कामों के लिए यूज किए गए हों। लेकिन जो फयांस से बने लघु पात्र हैं वो संभवतः सुगंधित द्रव्यों के पात्रों के रूप में प्रयुक्त होते थे। ज़्यादातर मोहनजोदड़ो हड़प्पा में ये मिले हैं और कालीबंगन जैसी छोटी बस्तियों से बिल्कुल भी नहीं मिले हैं। इनके अलावा सोना वो भी आज की तरह ही कीमती था और दुर्लभ था, क्योंकि ये बहुत सारी ऐसी जगह पर सोना मिला है या सोने के आभूषण मिले हैं जैसे कि जिन्हें हम स्टोर करके रखते हैं, जैसे आजकल लॉकर्स में या फिर घरों में स्टोर रखते हैं, तो ऐसी ही जगह पर सिर्फ सोना मिला है, कहीं नॉर्मल जगह पर नहीं मिला। तो अभी की तरह वो तब भी कीमती था। दोस्तों, इस वीडियो में इस चैप्टर का इतना ही पार्ट मैं आपको बताऊंगा। अगले वीडियो में हम थोड़ा और पार्ट को देखेंगे। ऐसे करके हम टोटल तीन वीडियो में इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। इस चैप्टर की एक एक लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो उन्हें बहुत ही अच्छे से समझें। हो सके तो दो तीन बार वीडियो को देखें और जो मैंने अंडरलाइन या हाईलाइट की हैं जो चीज़ें, उनको आप नोट कर लीजिए, क्योंकि ये आपसे कहीं ना कहीं से कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर बन जाता है। धन्यवाद दोस्तों।